हेलो दोस्तों इस विडियो सत्र में आपका स्वागत है इस सत्र में हम जिस विशय को कवर करने जा रहे हैं वह है धातूओं का निश्कर्षण एक्स्ट्राक्षण ओफ मेटल्स धातूओं के निश्कर्षण की हमारी चर्चा से पहले हमें पता होना चाहिए कि एक अयस्क और क्या है कृत्वी की भूपरपटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाने तक्रों या योगिकों को खनेज मिनरल्स कहते हैं कुछ स्थानों पर खनेजों में कोई विशेश धातू काफी मात्रा में होती है जिसे निकालना लाबकारी होता है इन खनिजों को अयस्क ओर कहते हैं क्योंकि अयस्क में कुछ धातु अपने यौगिक रूप में मिलते हैं इन्हें उनके शुद्ध रूप में परिवर्तित करने की आवश्यक्ता होती है अयस्क ओर से धातु प्राप्त करनी की प्रक्रिया को धातु का निशकर्शन extraction of metal कहा जाता है अब दोस्तों अयसकों को शुद्ध धातुओं में परिवर्तित करने के लिए कई चरण होते हैं ये चरण उप्योग किये जाने वाले अयसक के प्रकार अशुद्धियों की प्रकृती और निश्कर्षित किये जाने वाले धातु की अभिक्रिया शीलता पर निर्भर करते हैं धातुओं के उनके अयसकों से निश्कर्षन में शामिल प्रकृतियाओं की संक्या और परिश्करन को धातु कर्म Metallurgy कहा जाता है इसमें तीन सबसे महत्वपूर्ण चरण शामिल हैं जो इस प्रकार हैं एक अयसक का सांद्रण Concentration of Ore दो सांदृत अयसक से धातु में परिवर्तन Conversion of Concentrated Ore into Metal तीन धातु का परिश्करन Refining of Metals अब हम इन में से प्रत्येक चरण पर एक एक करके चर्चा करेंगे अयसक का सांद्रण Concentration of Ore प्रित्वी से खनित अयसकों में मिट्टी, रेत, आदी जैसी अशुद्धियां होती हैं अयसक में मौजूद रेत, मिट्टी, चूना आदी जैसी अवांशित अशुद्धियों को गैंग कहते हैं अयसक से धातु निश्कर्शित करने से पहले इन अशुद्धियों को हटाना आवश्यक है अयसक से गैंग को हटाने के लिए उप्यों की जाने वाली विधियां अयसक और गैंग के भौतिक गुणों या रासायनिक गुणों के बीच के अंतर पर निर्भर करती हैं गैंग को हटाने से हम सांद्रित अयसक प्राप्त करते हैं अर्थात इसमें धातु बहुत अधिक प्रतिशत में मौजूद होगा सांद्रित अयसक से धातु में परिवर्तन Conversion of Concentrated Ore into Metal सांद्रित या सम्विद्धित अयसक से धातु को निशकर्षित करने के उद्देश से हम सभी धातु को तीन वर्गों में विभाजित कर सकते हैं एक निम्न अभिक्रियाशील धातुएं Metals of Low Reactivity 2. मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं Metals of Medium Reactivity 3. उच्च अभिक्रियाशील धातुएं Metals of High Reactivity अब हम एक एक करके तीनों वर्गों पर चर्चा करेंगे सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाले धातुएं का निशकर्षण निम्न अभिक्रियाशील धातुएं सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाले धातुएं काफी अनभिक्रिय होते हैं इन धातुएं के Oxide को केवल गर्म करने से ही धातुप्राप्त किया जा सकता है उधारण के लिए सिनाबार, HGS, मर्करी, पारद का एक अयस्क है वायू में गर्म करने पर ये सबसे पहले Mercuric Oxide, HGO में परिवर्तित होता है और अधिक गर्म करने पर Mercuric Oxide, मर्करी, पारद में अबचयत हो जाता है इसी प्रकार प्राकृतिक रूप से Cu2S के रूप में उपलब्ध कॉपर को केवल वायू में गर्म करके उसको अयस्क से अलग किया जा सकता है सक्रियता श्रेणी में मध्य में स्थित धातुओं का निशकर्शन मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं सक्रियता श्रेणी में मध्य में स्थित धातुएं जैसे आईरन, जिंक, लेड, कॉपर की अभिक्रियाशीलता मध्यम होती है प्रकृती में यह प्रायर सलफाइड या कार्बोनेट के रूप में पाय जाते हैं सलफाइड या कार्बोनेट की तुलना में धातु को उसके ओक्साइड से प्राप्त करना अधिक आसान है इसलिए अप्चयन से पहले धातु के सलफाइड एवं कार्बोनेट को धातु ओक्साइड में परिवर्तित करना आवश्यक है सल्फाइड अयस को वायू की उपस्थिती में अधिक ताप पर गर्म करने पर ये ओक्साइड में परिवर्तित हो जाता है इस प्रक्रिया को भर्जन, रोस्टिंग कहते हैं कार्बनेट आयसको सीमित वायू में अधिक ताप पर गर्म करने से ये ओक्साइड में परिवर्तित हो जाता है इस प्रक्रिया को निस्तापन, कैल्सिनेशन कहा जाता है जिंक के आयसकों के भरजन एवं निस्तापन के समय निम्न रासाइनिक अभिक्रिया होती है इसके बाद कार्बन जैसे उप्युक्त अप्चायक का उप्योग कर धातू प्राप्त किया जाता है उदारण के लिए जब जिंक ओक्साइड को कार्बन के साथ गर्म किया जाता है तो ये जिंक धातू में अप्चयत हो जाता है कारबन का उप्योग कर धातु के ओक्साइट को धातु में अप्चयन करने के अलावा विस्थापन अभिक्रिया का भी उप्योग किया जा सकता है अत्यधेक अभिक्रियाशील धातुएं जैसे सोडियम, कैल्शियम, अल्यूमीनियम आदी को अप्चायक के रूप में उप्योग किया जा सकता है सक्रियता श्रेणी में सबसे उपर स्थित धातुओं का निशकर्शन उच्छ अभिक्रियाशील धातुएं सक्रियता श्रेणी में सबसे उपर स्थित धातुएं अत्यंत अभिक्रियाशील होते हैं इन्हें कार्बन के साथ गर्मकर इनके योगिकों से प्राप नहीं किया जा सकता है उधारण के लिए कार्बन के द्वारा सोडियम, मैगनीशियम, कैल्शियम, अलुमीनियम आदी के ऑक्साइड का अपचेयन कर उन्हें धातुओं में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है इन धातुओं की बंधुता, कार्बन की अपेक्षा, ओक्सिजिन के प्रती अधिक होती है इन धातुओं को विद्युत अपघटनी अपचेयन, इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन द्वारा प्राप्त किया जाता है उदाहरण के लिए सोडियम, मैगनीजियम, एवं कैल्शियम को उनके कलित क्लोराइडों के विद्युत अपघटन से प्राप्त किया जाता है कैथोड रिन आवेशित इलेक्ट्रोड पर धातु निश्पेक्षित हो जाते हैं तथा अनोड धन आवेशित इलेक्ट्रोड पर क्लोरीन मुख्थ होता है इसी प्रकार अलुमीनियम ओक्साइड के विद्युत अपघटनी अपचयन से अलुमीनियम प्राप्त किया जाता है तो बच्चो अब हम इस निश्करण प्रक्रिया के अंतिम चरण को देखें जो है धातूं का परिश्करण रिफाइनिंग ओफ मेटिल्स उपर वर्नित विद्यन अपचयन प्रक्रमों से प्राप्त धातू पूर्ण रूप से शुद्ध नहीं होते हैं इनमें अब्द्रव्य होते हैं जिन्हें हटा कर ही शुद्ध धातू प्राप्त किया जा सकता है धातूं से अब्द्रव्य को हटाने के लिए सबसे अधिक प्रचलित विधी विद्युत अबघटनी परिश्करण इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग है कॉपर, जिंक, टिन, निकल, सिल्वर, गोल्ड, आदी जैसे धातू का परिश्करण विद्युत अबघटन द्वारा किया जाता है इस प्रक्रम में अशुद्ध धातू को अनोड तथा शुद्ध धातू की पतली परत को कैथोड बनाया जाता है धातू के लवन विल्यन का उप्योग विद्युत अबघट्य, इलेक्ट्रोलाइट के रूप में होता है इस तरह से उपकरण व्यवस्थित किया जाता है विद्युत अबघट्य से जब धरा प्रवाहित की जाती है तब एनोड परस्थित अशुद्ध धातू विद्युत अबघट्य में घुल जाता है इतनी ही मात्रा में शुद्ध धातू विद्युत अबघट्य से कैथोड पर निश्पेक्षित हो जाता है विलेय अशुद्धियां विलेयन में चली जाती हैं तथा अविलेय अशुद्धियां एनोड तली पर निश्पेक्षित हो जाती हैं जिसे अनोड पंक, अनोड मड कहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हमने धातुओं का निशकर्शन, Extraction of Metals का अध्ययन किया। अगले वीडियो में हम संक्षारण और संक्षारण से सुरक्षा, corrosion and prevention from corrosion के बारे में जानेंगे। करते हैं।